गट्करी के जिगहा राजना सिंग का बीजेपी करनाया अध्धक्ष लगभग तये, आज संसदीय अबोर्ट की बैक्ष्ट में लगी की मुहर्ण लगातार दूसरी बार बीज़ेपिय धक्ष बनने का गटकरी का सफना तूटा घोटाले के आरुपों से तंगा का गटकरी ने लिया इसी फांग देर रात मुंबई से दिली पहुंचे गटकरी कहा मेरे खिलाफ की गई साजिश यूपिय सरकार पर बरसे गटकरी कहा कानूनी और सियासी लड़ाई लड़ूँगा पूर्ति गोटाले को लेकर कई नेता थे सिलाब गटकरी ने कहा क्लीन चिट लेकर आऊंगा बापस 62 साल की बीज़ेपे नेता राजना सिंग पर बनी आम सहमती आनल फानन में बुलाई मीटिंग में हुआ फैची देर रात टॉप लीडर्स की बुलाई गई थी बैसरक सिश्मा स्वराज अरुटेटी वेंकईया नाइडू के अलाबा आरसे से राम लाग भी हुई शरीक सूत्रों के मताबिक लालकृष्टा अडवानी थे गटकरी के दूसरे टर्म के सिलाफ मुंबई में दिखी दोनों की कड़वाहट मुंबई में कारिकर में गटकरी के साथ थे लालकृष्टा अडवानी लेकिन दोनों ने एक दूसरे से एक शब तक नहीं बोला मुंबई में आयकर विभाग ने शुरू किया पूर्ती ग्रूप से जोड़ी 24 कम्पणियों का सर्वे 11 ठिकानों पर जांच पूर्ती ग्रूप ने कहा कम्पणी नहीं निवेश करने वालों की हो रही है परताल पहले गटकरी हुआ करते दारेक्टर नितन गटकरी को आयकर विभाग दे चुका है नोटिस पूठ साच के लिए एक परवरी को किया है तलग गटकरी की गदी छिन्ने पर बोले राम चेट मलानी कहा बीज़ेपी में जो कुछ हो रहा है ठीक हो रहा है बीज़ेपी की कहला को कॉंग्रिस महासाचिफ जनारदें ज्विवेदी ने बताए विपक्ष का मामला कहा इस पर पार्टी नहीं देगी कोई प्रतिक्रिया केंद्र ग्रह सचिफ आरके सिख ने साधा संग पर निशाना कहा दस आतंक क्यों क्या RSS से लिंक के हैं सबूर आरके सिख ने कहा संध्योत एक्स्प्रेस बलास दर्गार शरी तान से जुड़े हैं RSS के सार चश्मदीदों ने लिए हैं ना ग्रिह सचिव के बयान पर RSS की कड़ी प्रतिक्रिया राम माधम ने कहा विचार धीन है मामने कानूनी कारिवाई करेगा संग बीजेपी नेता सुधांचु मित्तल ने कहा ग्रिह मंत्राले की नहीं है कोई साथ वोट बैंक की राजनीति करही है सरकार भगवा अतंक पर ग्रिह मंत्री और दिगविचे के बयान से कॉंग्रिस अस्थेहमद जनार्दिन द्विवेदी ने कहा धर्म से नहीं जोड़ा जा सकता है अतंक आज शिव सेना अध्धक्ष पत संभालेंगे उधव ठाकरे बाला साहब के निधिन के बाद संभालेंगे फार्टी की एहम जिन्मेदारी आज बाला साहब ठाकरे की 87 वी जैनती पर सेना भवन में होगा कारिक्रम उधव ठाकरे की होगी ताज पोशी उधव के बेटे आज बनेंगे सबसे ताकतवर कमेटे के सदसे उधव को मिलेगी कोज कमेटे के अध्धक्ष की कुर्सी युवासेना की जिम्मेदारी भी संभालते रही आदित्य कारिकारिया ध्यक्ष का भी मिल सकता है जिम्मा बालतार के जन्म दिन पर महिलाओं को चाकू बाटने की तयारी कारिकरम को हल्दी कुमकुम दिया नाम पुलिस की निज़र कॉंग्रस के नय उपाद ध्यक्ष राहूल गांधी के लिए पार्टी बुख्याले में कमरा तयार आज दो पहर से सभालेंगे कांकान मा के पास बेटे को बिला कमरा पाठी अध्यक्स नुनिया गांधी के बगल के कमरे में बैठेंगे उपाध धक्स राहूल गांधी राहूल के सचिव कनिश्क सिंग ने लिया कमरे का जायजा दफ्तर को अत्याधुने कम्प्यूटरों से किया जा रहा है लैज आज अकलेश यादव के चुनावी वादे पर लग सकती है क्याबिरिट की मुहर चात्रों के लिए लाप्टॉप खरीदने की योजना को मिल सकती है मंजूरी उत्तरप्रदेश सरकार ने 15 लाख लाप्टॉप खरीदने के लिए रखा है दो हज़ार करोड का बजट बारा के चात्रों को बाधी की सरकार गड़तंत्र दिवस उत्सव के लिए आज राजपत पर होगा फुल ड्रेस रहर संक दिल्ली बालू को सडकों पर हो सकती है दिक्कत 26 जन्वरी से पहले बड़ी आतंकी साजिश का अलर्ट लशकर और हुजी आतंकी किकते हैं धमा के निचाने पर कई शहर ग्यांग्रेब पर सजा के मामलों में आज जस्टिस जेस बर्पा कमेटी सौप सकती है सेफारिश सरकार ने गठित की है तीस अदस्टी एक कमेटी ग्यांग्रेब के सुन्वाई दिल्ली से बाहर करने पर आज सुप्रीम पोप में हो सकती है सुन्वाई कल सुप्रीम पोप ने सुरक्षिक रख लिया था पैसला आज से खुल जाएगा कालिंदी कुंट ब्रिज एक महीने के परमत के लिए किया गया था बंद छे महीने बाद दिल्ली में फिर चली एरपोर्ट मेट्रो लेके नहीं रही हाई स्पीर 105 की जगा 50 किलो मीटर प्रति घंटे हुई रफ़तार सेना के रिटायर दवानों के हवाले की जाएगी बसों की सुरक्षा दिल्ली सरकार तयार कर रही है योजना दिल्ली के जामे युनिवर्सिटी में खुला सेंटर फॉर नॉर्ट इस्टाडी केंद्रे मंती पल्लम राजुने के आउध्धातन दिल्ली में चुनावी साल में खवासाइम कॉंग्रेस सांसत महाबल मिश्रा ने नजवगड के लिए मांगा मोलो रेल संदीब दिक्षिक के लाखे में चलाने का है प्लान दिल्ली में महिला पर भढ़के प्रदेश कॉंग्रस अध्यक्ष जेपी अगरवाल विकास को लेकर सावाल पूछने पर कहा ध़के मार कर बाहर निकालो प्रदेश कॉंग्रिस सद्ध्यक्ष में मंच से ही महिला को खटकारा कहा पागल महिला कहां से आ गई लेकिन बाद में बताया मा समार यूपी के अमरोहा में समाजवादी पाठी के नेताओं के दबंगगई पलिस के साथ गाड़ियों के चेकिंग करने उतने लोगों को दोड़ा दोड़ा कर पीचा समाजवादी पाठी का जंडा और हूटर लगा देख बिद के पाठी नेता हूटर तोड़ने का विरोज करने पर ड्राइवर को पीजा नेताओं पे दबंगई देख भी रही पुलिस लेकि दियाई जी शेलेंदर प्रताप सिंग ने कहा कानून हाथ में लेने वालों पर ओगी कारिवाई पुणे के एक नामी स्कूल के वाइस प्रिंसिपल पर लगा 14 साल की छात्रा के साथ रेप का इज़ाम पुलिस ने आरोपी को किया गिरफतार तीन दिन की पुलिस रिमांड में गरवालों की मदद से पुलिस में दर्श कराई एफायाद गारजदानी दिल्ली में एक पडोसी पर महिना ने लगाया रेप का इज़ाम बचने की कोशिश में आरोपी को मारा चाकू आरोपी गिरफतार बिहार के दर्भंगा में दूले के हत्या मामले में नाया मोड दुलहन के मताबिक प्रधानों के आपसी रंजिश के चलते हुआ खतल मेरे हत्या करना चाहाथा तारों के मुंबई में मुलुन के निजाजी थुभाष रोट पर बोरी में मिली महिला के लाश शरीर पर नुकेले हत्यारों के जख्ति मुंबई में हिजबुल मुझ्जाहे दिन का आतंकी गिरफतार कश्मीर के बारा मुला का है फारुख नाये कूँ साथी मुहम्मद कालुग डार भी गिरफतार अवाला ड्रग्स और जाली नोटों का है कारुबारी पोच की जानकारी भूटा सीमा पाद ड्राइफ्टूर कारुबारी बन कर रह रहा था मुंबई में बिहार के दरबंगा में ग्रफतार आयम के आतंकी दानिश अंसारी के पता का आरोगों से इंकार कहा बेखसूर है बेटा कभी घर पर नहीं ठहरा या सीम धटकल बुंबाय चिन्नस्वामी सेडियम ब्लास से सम्बंद की नाये ने शुरू की परतार जर्मन बेकरी कान और जाम मस्जिद ब्लास में भी वांटेड है दानिश भारत ने पाकिसान के चार कैदियों को किया रहा अमृत्सर जेल से हुई रहाई दिल्ले के चाना के पूरी थाने के पास मेला शु़्वम नाम के चात्र का सक्ष। नाराज लोगों ने थाने के बाहर किया हंगामा पुलिस मेमोरिल पाक के टोलिक में था शिवम का शब लोगों का आरोप पुलिस ने नहीं की समय पर कारवाई पांच दिन से गायब था शिवम मुबाइल पुन में खैद हुए दिल्ली के पंटून फुल के चोर दिन दहाडे चुरा लेकर 13 कैपसूल तीन दिन में गायब हो गया 30 की सदी हिस्टा जेसीवी मशीन लेकर आय से पंटून फुल के चोर पुलिस से भी की गई शिकायब लेकिन हाथ पर हाथ धरे बैठी रही पुलिस जीरिये को दो करोड में पंटून फुल बेचने चल रही थी की डील लेकिन करीब तिरप लाग के कैपसूल पहले ही हो गय गायब राज़दानी दिल्ली के शेष बिहार इलाके में अपार्टमन की चौती मजल से गिरकर महिला की मौत घरवालों ने जताई हत्या के आशन महिला की 2003 में हुई थी शादी महिला के दो बच्चे हैं पती और ससुराल बालू पलगा हत्या का इल्दाउप पुरगाउं मेट्रो स्टेशन पर एक लड़की ने महिला के आँखों में जहरीले पदार थेंक कलूटा पर बाद में महिला के एटियम से की 34 हज़ार की शौपिंग पुलिस ने मामरा दर्श कर जान शुरू की आरोपी युवती की तराश के लिए CCTV फुटिश खंगालने में जुटी पुलिस नुध्याना के सुंदर नगर इलाखे में होजरी फैक्टरी में भीचनाग लाखों का माल जल कर खाग इलाबाद महा कुम्भ में साधू संतो ने दिखाई विलासिता चौवन दिन के लिए टेंट पर बहाए पानी की तरह पैसे कुम्भ में हर टेंट पर हुए 15 से पीस लाख तक खर्च एको फ्रेंडली थीम पर सजा अवधेशानंद गिरी का टेंट परिसर में लगाए 10,000 पौदी अयोधिया के सखी सम्रदाय के संतो ने बढ़ाई महा कुम्भ की रौनक, राधा और जानकी बन कर नाशते हैं संत महा कुम्भ में घूम घूम कर शिव की कथा सुना रही है जंगम साध्यों की टोली सिर्फ संतों से मिली भिक्षा पर करते हैं गुजारा मेले में 10 करोड लोगों के क्राउड मैनेज्मेंट ने दुनिया को किया है रान हावर्ड यूनिवर्सिटी से पहली बार शोध करने पहुंचे चातर जैप लिटरेटर फेस्टिबल में पाकिस्तानी लेख़कों को बुलाने का बीजेपी ने किया विरूद युवा बोर्चा ने कमिशनर के दफ्तर में किया प्रदर्शन जैपोर लिटरिचर फेस्टिबल में जी थाल को बुलाने पर अलप संख्यक भी नाराज पिछली बार किताब का विवादित अंच पढ़ा था दिली पर घने कोहरी के आफ़स सुबह सारे पांच बजे रिकॉर्ड हुई जीरो विजिबिलिटी ट्रेन और प्लेन पर पढ़ासर श्री नगर में हार कपाने बाई ठंड से लोग परिशान पारा माइनिस पांच दशमलग चार डिगरी तग गिरा उत्राकन के तरह ये इलाकों में शीफ लेहर का कहर बारिश के बाद बढ़ी ठंड और भी बना आफ़त भारत और इंग्लान के बीच चौथा वंडे आज मोहाली में 12 बजे शुरू होगा डे नाइट मैच मोहाली मैच जीत कर भारत के सामने सिरीज मुट्थी में करने का मौका पांच मैचों के सिरीज में 2-1 से आगे है भारत मोहाली में प्राक्टिस के दौरान धोने को फिर लगी चोट टीम मैनेजमेंट का दावा हाथ के अंगूठे की चोट गंभीर नहीं मैच जरू खेलें धोने युवराद सिंग भी खराब गले के वज़र से प्राक्टिस से रहे नदारत लेकिन मैच से पहले फिट हो जाएंगे युवराद ने कहा मोहाली मैच को हलके में नहीं लेगी टीम इंडिया बादी पल अड़ सकता है इंग्लैंड अपने खराब फॉर्म पर पहली बार बोले विराट कोली कहा गलती करके आउट होने पर आताता गुस्ता कोली ने सहीम को बताया कामयावी कि कुन जी कहा किसी भी बल्ले बाद के लिए लगातार और करना मुश्किल इंग्लैंड के स्पेनर जेम्स ट्रेडबिल ले दी टीम इंडिया को जेद दाउनी कहा पाता पलट सकते हैं इंग्लिश टीम मुहाली वंडे से इंग्लैंड के विकेट कीपर की स्वेटर का कट सकता है पत्ता बतलर को मौका मिलने की उम्मीद फिल्माई के म्यूजिक लॉंच पर पहुँचे मास्टर ब्लास्टर सचन तैनूल कर कहा दर्शकों को जरूर पसंद आएगी आशा भोस्री के आक्टिंग आशा बोली तक रहा है डर फिल्म मैं कृष्णा हूँ कि स्क्रीनिंग के मौके पर पहुची कट्रीना कैफ गरीब बच्चों के लिए की गई थी फिल्म की स्पेशल स्क्रीनिग मैं कृष्णा हूँ के फ्रोमो में भी नजर आएंगी कट्रीना रुतिक के साथ बनाया गया है फिल्म का स्पेशल फ्रोमो अब नेत्री प्रियंका की दिर्याद दिली गोविंदा के साथ अपनी फुरानी फिल्म दीवाना मैं दीवाना के प्रमोशन में जुदी फिल्म के निर्देशक बोकाडिया ने दिया था प्रियंका को ब्रेक फिल्म के बचे हुए खुछ सीन्स भी प्रियंका ने बिना पैसे लिए फिल्माए एक परबरी को फिल्म होगी रिली अमेरिका ने मुंबई हमले के मास्टर माइंड डेविड हेडली के लिए 30 से 35 साल की सजा मांगे लशकर का आतंकी है हेडली भारत को प्रत्यारफण से इंकार इंग्लान के ड्रावर सिटी में बदबुदार गैस के बादर को लेकर लोग परेशान फ्रांस की ओर से आया आसमान में धुए का गुबार प्रोईशिया में बर्वबारी के बाद बार का कहर गर्मी बढ़ने से पहडो पर जमी बर्वानी बनकर नदियों में उतरी हॉलंड में भारी बर्वबारी से लोग बेहाल कई सब्वे बंत राज़ानी बारस्ता से उड़ाने भी रख रूस का ओए माई खून गाउं बना धर्थी की सबसे चंडी जगा पारा पहुचा मैनिस इकटार डिगरी के पार मुबाइल पोन नहीं करते हैं काम मुचर के लंकन शहर में सामने आया दिल देहलाने वाला विडियो तेज रफतार मालगाडी की चपेट में आने से बाल-बाल बचाएक लापरवाशा अलजीरिया में सामने आया हिंसा का विडियो देखते ही देखते दह गया गैस प्लांट लाउस से वर्ल्ड एकनॉमिक फोरुम की सालाना बैठक शुरू दुनिया भर के नेता जुटे चार दिन चलेगी बैठक चीन के गौंग जाओ सफारी पार्क में पहुंचे तीन नए मेहमान औस्ट्रेलिया से लाए गए कुवाला भालू सिंगापूर में शुरू हुआ स्प्रिंग फेस्टिवल धूम थाम समना जाता है चाइनीज न्यू यर्ड